दोस्तों, भोले भंडारी, आज दिनांक 9 दिसंबर 2023 है। आज की देववाणी, जनवाणी, मंगलवाणी, मैं उस परम सत्ता को नमन करता हूँ। ए हे ईश्वर, तू सबका भला कर। ईश्वर मेरे सामने खड़ा है। दोस्तों, आज का वीडियो सुनिए। सुबह सुबह का समय है, एक सैंतालीस पर मेरी आँख खुल गई। मैं भगवान से बात करता रहा, चिंतन मनन करता रहा। उससे मेरा ध्यान भंग हुआ दो बजकर सैंतीस मिनट पर, मतलब पचास मिनट तक लगभग चला। अब कोई दो बजकर चौवालीस मिनट पर मैं ये वीडियो बनाना शुरू कर रहा हूँ। अब तो तीन बजकर तेरह मिनट हो गए। अभी उस देव शक्ति ने कहा, अभी उस देव शक्ति ने कहा, मंगल सुन, मंगल सुन। उस देव शक्ति ने कहा, मंगल सुन, मंगल सुन। मैंने कहा, सुनाओ सर। फिर वो देव शक्ति बोल रही है, अब यहाँ इस पृथ्वी पटल पर, अब यहाँ इस पृथ्वी पटल पर कोई धूम धड़ाका होगा ऐसा लगता है, धूम धड़ाका होगा ऐसा लगता है जैसे अब कोई राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय शैतान, राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय शैतान या तो अचानक मरेगा या मार दिया जाएगा या चारपाई पकड़ेगा, वह तड़पेगा या उसके साथ कुछ और ऐसा ही भयानक घटित होगा। देव शक्ति ने आज सुबह सुबह मुझसे कहा, यद्यपि नेगेटिव से कहा मुझे अच्छा नहीं लगता, लेकिन जो भी कहा सुनो। अब या इस पृथ्वी पटल कोई, पृथ्वी पटल पर कोई धूम धड़ाका होगा मंगल, ऐसा लगता है जैसे अब कोई राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय शैतान बदमाश या तो अचानक मरेगा या मारा जाएगा या चारपाई पकड़ेगा, तड़फेगा, भागेगा या उसके साथ कुछ और भयानक घटित होगा। मैंने भगवान से कहा, मैंने भगवान से कहा कि सर मुझे किसी का मरना मारना ये शब्द सुबह सुबह अच्छे नहीं लगे। भगवान करे दुश्मन भी नहीं मरे। अरे दुश्मन हमारे आसपास होंगे तभी तो हम सावधान रहेंगे। उनको भी जीने का अधिकार है।
बस हम सतर्क रहें, अपनी सुरक्षा कर सकें, यही बहुत है। क्योंकि उन दुश्मनों को भगवान ने वैसे नहीं बनाया, वह भी आपकी रक्षा का एक कवच है, जिससे कि ऐसे लोग रहें तो आप सावधान रहेंगे। मैंने भगवान से कहा, परमात्मा उस देव शक्ति से कहा, यह लगता है सर, यह लगता है, ये हो सकता है, ये संभावना है, ये तुम ये तुम मत कहो। यह लगता है, ये हो सकता है, ये संभावना, ये तुम मत कहो सर, तुम तो डेफिनेट कहो कि ऐसा होगा। अरे ऐसा कहने के लिए तो हम लोग ही बहुत हैं, छोटे भैया लोग। मैंने उस देव शक्ति से कहा, यह लगता है, ये हो सकता है, ये संभावना है, ये तुम लोग मत कहो, तुम तो डेफिनेट कहो। अरे ऐसा तो हम लोग ही कहने के लिए बहुत हैं, छोटे भैया लोग हैं, अंदाज लगाते रहते हैं। मेरी और उस पर उस देव सत्ता की, मेरी गाइड स्पिरिट की बात चल ही रही थी। उस डिवाइन स्पिरिट ने कहा, अरे मंगल, सुबह सुबह ये बात नहीं करें तो क्या करें? आज दुनिया में हालत ऐसी है कि या तो वो जाए या वो जाए, या तो वह मरे या वह मरे, या तो भेड़िया भूखा मरे या खरगोश की जान जाए, चूहों की जान जाए। अब भाई दोनों को जीने का अधिकार है, क्या करें? इसलिए हमें ये भी कहना पड़ता है कि अब यहाँ इस, इस पृथ्वी पर कोई धूम धड़ाका होगा, ऐसा लगता है जैसे अब कोई राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय शैतान बदमाश या तो अचानक मरेगा या मारा जाएगा या चार भाई पकड़ेगा, तड़फेगा या भागकर बिलों में छुपेगा या उसके साथ कुछ और भयानक घटित होगा। मैंने कहा सर आपकी जैसी मर्जी। पहले जो भारत में शैतानियत चलती थी वो चालाकी से चलती थी, यद्यपि वह भी कोई कम नहीं थी। लोगों को भूखे मारना, उनको तड़फाना, उनको अशिक्षित रखना, उनके साथ तरह तरह का अत्याचार शोषण करना, उनको आदमी से आदमी से जानवर बना देना, जानवरों में भी डॉगी बना देना, सुअर का बच्चा बना देना। भारत में शैतानियत कोई कम नहीं चली, लेकिन आजकल तो हद ही हो गई जब से इंटरनेशनल बदमाशों के हाथ में कुछ शक्ति आई है। हम मार देंगे दुनिया को।
हाँ मैंने कि भगवान बात तो सही है, ऐसा ही है भाई, कोई डर नहीं रहा। हाँ मंगल, उसने कहा मंगल बात भी सही है, क्या करें, प्रकृति ने सबको अपने अपने उसके लिए बनाया है, चूहों के लिए भी, खरगोश के लिए भी, भेड़ियों के लिए भी, उसके लिए भी। लेकिन लोग जब अपना वजूद ही भूल जाएँ कि वे आदमी हैं तो परमात्मा क्या करें। लोग यही भूल जाएँ कि वे आदमी हैं, और यदि वो आदमी हैं तो भगवान के बच्चे हैं। यद्यपि भगवान के तो सब बच्चे हैं, मच्छर भी भगवान का बच्चा है, लेकिन आदमी के बच्चे, ईसा मसीह ने कहा था I and my father are one. अब सुबह देखो मंगल, तुम एक बजकर सैंतालीस मिनट पर खड़े हो गए, दो बजकर सैंतीस मिनट तक ध्यान प्रार्थना करते रहे, दो चौवालीस पर तुमने ये वीडियो बनाना शुरू किया, अब सवा तीन बजे हैं। भारत में देखो 140 करोड़ लोगों में आधे भी यंग मैन समझ लो, वन थर्ड भी समझ लो, तो 50 करोड़ यंग पर्सन हैं, 50 करोड़। और उनके पास भगवान ने ऐसी शक्ति दे रखी है, चाहे तो सूर्य चंद्रमा को पकड़कर अपनी जेब में रख लें, लेकिन असहाय घूम रहे हैं। अब वे मरे नहीं तो क्या करें, वे बेरोजगार रहे, रहे नहीं तो क्या करें। सुबह खड़े होकर भगवान का नाम नहीं ले सकते। भगवान के नाम में बड़ी शक्ति है, क्यों है ये फिर अलग डिस्कशन का प्रश्न है। कल मैं पढ़ रहा था, कोई ने काउंटर क्वेश्चन किया था कि भाई भगवान इतना स्वार्थी है जो उसका नाम लेने से वो प्रसन्न हो जाता है। This is a different matter of discussion. आप भी आज डप्पा प्रोग्राम में हिस्सा लीजिए। दोस्त लोग सवा पाँच बजे प्रार्थना सभा शुरू करेंगे। मैं तो पहले से कर रहा हूँ, उसको आप अब सुन लीजिए हम क्या करते हैं। ध्यान प्रार्थना प्रभु स्मरण तो करते ही हैं, अफर्मेशंस करते हैं। इस अफर्मेशंस में ध्यान प्रार्थना प्रभु स्मरण सब कुछ है जो हम करते हैं। आप सुनिए।
डप्पा, इसको आप देख लेना। डप्पा प्रोग्राम ध्यान प्रार्थना प्रभु स्मरण अफर्मेशंस में प्रार्थना सभा चालू है। कृपया ज्वाइन करिए, ध्यान करिए, अल्ती पल्ती मारकर बैठिए, उत्तर पूर्व या पश्चिम दिशा में मुंह करिए, अपने नीचे कोई कुचालक जैसे प्लास्टिक की चटाई या कंबल इत्यादि रखें, आंखों को बंद रखें, रीढ़ की हड्डी को सीधा रखें, ज्ञान मुद्रा में रहें, यानी अपने हाथ के अंगूठे को अंगूठे के पास वाली अंगुली से मिला लें। लगातार भ्रुकुटी के मध्य बिंदु को जहाँ स्त्रियाँ बिंदी लगाती हैं, यानी जहाँ पीनल ग्रंथि का वास है, उस पर ध्यान रखें या आती जाती सांसों पर ध्यान करें। इस अवस्था में आपको तीन प्रकार के कार्य करने हैं। या तो आप ध्यान करेंगे, प्रार्थना करेंगे या प्रभु स्मरण करेंगे। चौथी अवस्था अन्य चीज़ों पर ध्यान जाने की है, उससे ध्यान हटाकर इन्हीं चीज़ों पर ध्यान लाना है। इससे ज़्यादा आपको बाद में बताया जाएगा। आगे की अवस्था निर्विचार अवस्था है। ध्यान एक अद्भुत रास्ता है जो आपको एक सिद्ध पुरुष, एक भगवान के दरबार का मंत्री भी बना सकता है। यह हमारे डप्पा प्रोग्राम में ध्यान प्रार्थना के समय डिस्प्ले किया जाता है, लोगों को बताने के लिए कि जो जो नए नए जुड़ते जाएं, इसको पढ़ते जाएं कि क्या हो रहा है। हमारे दीपक जी इसका संचालन करते हैं। अब वो अफर्मेशन देख सुन लीजिए, फिर अपन थोड़ा डिस्कशन करेंगे। एक नंबर, मैं भारत को एक महान राष्ट्र में तब्दील करना चाहता हूँ और ऐसा ही होकर रहेगा। मैं भारत को एक महान राष्ट्र में तब्दील करना करना चाहता हूँ और ऐसा ही होकर रहेगा। दूसरे नंबर सुनिए, मेरा शरीर परमात्मा की एक अति अद्भुत कृति है, इसमें किसी प्रकार का रोग एवं दोष होने का सवाल ही नहीं है। मेरा शरीर परमात्मा की एक अद्भुत अद्भुत कृति है, इसी में किसी प्रकार का रोग या दोष होने का सवाल ही नहीं है। तीसरे नंबर सुनिए, हम जो बोलते रहते हैं, परफॉर्मेशन अफर्म करते रहते हैं। He makes a way where there is no way, he opens a door where there is no door. He makes a way where there is no way, he opens a door where there is no door. चौथा सुनिए, ढूंढो और मिलेगा, मांगो और तुम्हें दे दिया जाएगा, दरवाज़ा खटखटा और दरवाज़ा खोल दिया जाएगा। ढूंढो और मिलेगा, मांगो और तुम्हें दे दिया जाएगा, दरवाज़ा खटखटाओ और दरवाज़ा खोल दिया जाएगा। अभी मैं आप लोगों को इनका एक्सप्लेनेशन नहीं दे रहा, पढ़ पढ़ कर बता रहा हूँ। जैसे ये शब्द भगवान ईसा के शब्द हैं, उनको आप भी गुनगुनाएंगे, आप भी रिपीट करेंगे, अफर्म करेंगे।
शक्तियाँ प्राप्त होंगी। कैसे होंगी? फिर ये अलग डिस्कशन का विषय है। हम कभी कभी इस बारे में बोलते रहते हैं। पाँच नंबर सुनिए। अब मैं health, wealth, peace, power, love and wisdom का एक महासागर बनता जाता हूँ, क्योंकि मैं उस परम परम का पुत्र हूँ। छह नंबर सुनिए। मैं उस परम पिता का राजकुमार हूँ। उसने मेरी सहूलियत के लिए यह सारा ब्रह्मांड, सूर्य, चंद्रमा, तारे, नदी, पार, पानी, जर्रा जर्रा बनाया है। मुझे तो कोई दिक्कत हो ही नहीं सकती। ये सारे उतार चढ़ाव कोई समस्या नहीं, परंतु जीवन में दिन रात की तरह हैं जो दोनों ही बहुत ज़रूरी हैं। सात नंबर आगे सुनिए। इन सभी का लंबा लंबा एक्सप्लेनेशन है, ये क्यों प्रभावशाली हैं, फिर इन सभी का विज्ञान है। सात नंबर सुनिए। If you are not disturb by a situation, this situation is disturb. अति अद्भुत मंत्र है ये, अति अद्भुत अफर्मेशन है ये, शब्द हैं ये। If you are not disturb by situation, the situation is disturb. ये आपको हमेशा विजयी बनाने का मंत्र है। आठ नंबर सुनिए। मेरा जेब नोट चेक से हमेशा भरा रहता है और अचंभा तो यह है कि ये खाली होने से पहले ही जादू तरीके से फिर पूरा भर जाता है। क्या मेरा जेब नोट चेक से हमेशा भरा रहता है और अचंभा तो यह है कि ये खाली होने से पहले ही जादुई तरीके से फिर पूरा भर जाता है। आगे सुनिए। नौ नंबर है, if you obey the rules of Brahmanda, the Brahmanda will obey you. एक एक शब्द में, एक एक वाक्य में शक्ति भरी है। दोस्तों, आपको ढूंढ ढूंढ कर लाया गया है कहाँ कहाँ से। यद्यपि और बहुत से सिद्ध पुरुषों के शब्द हैं ये, लेकिन मैंने क्या क्या पापड़ बेले हैं इनके कलेक्शन में मैं ही जानता हूँ। नौ नंबर क्या, if you obey the rules of Brahmanda, the Brahmanda will obey you. आपको ऐसा फार्मूला दिया जाए, दिया जा रहा है जो आपके नौकर नहीं, घर वाले नहीं, नौकरी नहीं, घर वाले नहीं, घर वाले नहीं, ऑफिस वाले नहीं, आपके एम्प्लॉय नहीं, वो ब्रह्मांड भी आपका आदेश का पालन करेगा। दस नंबर सुनिए, what you do for others you do for you. ये महात्मा इमरसन के शब्द हैं, इनमें बहुत कुछ छिपा हुआ है। ग्यारह नंबर सुनिए, ईश्वर मुझे ईश्वर मुझे ये समझ लो, यदि ईश्वर मुझे किसी का अच्छा या बुरा करने की शक्ति देता भी है तो मैं किसी का अच्छा ही करूँगा, जो कम से कम मेरी समझ के अनुसार तो बुरा नहीं। किसी का बुरा करना परमात्मा का काम है, क्योंकि वही पूर्ण रूप से जानता है कि क्या अच्छा है और क्या बुरा है। ऑल रिवेंज is his. ग्यारह नंबर अफर्मेशन आपने सुनी। बारह नंबर सुनिए। Here nothing happens by chance, here nothing happens by chance, this is the world of perfect law and order, this is the world of perfect law and order. तेरह नंबर सुनिए। अब यहाँ मेरा ही साम्राज्य आ रहा है, यानी कि मेरा, मेरे विचारों का, मेरे शब्दों का, मेरे कार्यों का, मेरे साथियों का, मेरे कोवर्कर्स का, क्योंकि मैं ईश्वर की तरफ दौड़ रहा हूँ और उसके बच्चों की भलाई के लिए दौड़ रहा हूँ। चौदह नंबर सुनिए। आपके शब्द भगवान के शब्द हैं, आपके शब्द भगवान के शब्द हैं और भगवान के शब्द आपके शब्द हैं, इसलिए ये तो पूरे होंगे। फिर भी यदि मान लो कि भगवान के शब्द पूरे नहीं भी हो सकते, नहीं भी होंगे, लेकिन आपके शब्द, उसके बच्चों के शब्द तो पूरे होंगे, पूरे होंगे, फलीकृत होंगे। क्योंकि हो सकता है किसी पापा के पास एक टूटी फूटी पेडल साइकिल भी नहीं हो, लेकिन वह अपने बच्चों को तो हीरो होंडा मोटरसाइकिल दिलाना ही चाहेगा। इस तरह से आपके शब्दों का पूरा होना गॉड गारंटी है। आप भगवान से बड़े काम कर सकते हैं। अरे भगवान के बच्चे तो कितने खतरों में, जंगल पहाड़ों में पशुओं की तरह रहते थे। आज आदमी ने कुछ कुछ करके देखो क्या अपना जीवन बनाया है, लेकिन यही वह अपने लिए अभिशाप बनाता जा रहा है। पंद्रह नंबर सुनिए। My body is the body of universe, my mind is the mind of Brahmanda, my spirit is the spirit of cosmos. और सुनिए सोलह नंबर सुनिए। You are what you think you are, you are what you think you are, as a man thinketh so is he. देखो बहुत से महापुरुषों के भी ये शब्द हैं। You are what you think you are, शायद ये किसके शब्द हैं? किताब लिखी क्या मैं भूल गया, sorry. As a man thinketh so is he, ये शायद बाइबल से आए हैं, शायद ईसा मसीह के या वेस्टर्न थिंकर्स के शब्द हैं। अब मेरे इस ब्यूटीफुल प्लेनेट पर कोई भी एफ I R लागू नहीं हो सकेगा। अब स्वर्णिम युग आ ही रहा है।
मेरे इस ब्यूटीफुल प्लेनेट पर कोई भी एफ आर लागू नहीं हो सकेगा। अब स्वर्ण युग आ ही रहा है, इसको भी आप बोलेंगे, चाहे आपको बी एफ आर की मीनिंग समझ आए या नहीं आए। अठारह नंबर सुनिए भाई, ऐसे ऐसे उससे क्या फ़ायदा हुआ जो समझ में आए नहीं आए। हाँ, पहले जब छोटे छोटे बच्चों को जैसे क्लास में ये कहा जाता है कि ऐसा ही करो, ऐसा क्यों करो, ये नहीं समझाया जाता, ये बाद की बात है। मुझे मालूम है कि मेरे पास जो है वह परमात्मा का दिया हुआ है। अठारह नंबर अफर्मेशन सुनिए, मुझे मालूम है कि मेरे पास जो है परमात्मा का दिया हुआ है, वह सिर्फ मेरा ही मेरा नहीं है, इसमें दूसरों का भी हिस्सा है। मैं तो सिर्फ इसका एक ट्रस्टी हूँ। और उन्नीस नंबर सुनिए, परमात्मा हम जानते हैं कि सबके भले में अपना भला है, इसलिए अपने भले में भी सबका भला होना चाहिए, और हम भले शब्द का अर्थ भी भली भांति जानते हैं। और आगे सुनिए, आगे एक छोटी सी प्रार्थना है, हम प्रार्थना ही प्रार्थना करते रहते हैं। आज ऐसे क्रुशियल अवस्था में तो हमारे पास लोगों ने प्रार्थना के अलावा कुछ छोड़ा ही नहीं, कैसे जिएगी दुनिया। सुनिए ये अंत में, हे पर, परमात्मा हमें माफ़ कर दीजिए, हमें बचा लीजिए, अब हम किसी जीव को नहीं खाएंगे, दारू एवं अन्य कोई मादक पदार्थ को नहीं खाएंगे, नहीं पिएंगे, मांस मछली अंडे जैसी चीज़ नहीं खाएंगे, हम आदमी आदमी में भेदभाव नहीं करेंगे, यानी जातिवाद को नहीं मानेंगे। हम अपने फालतू धन को समाज की सेवा में, भूखे नंगे गरीबों की सेवा में लगा देंगे, जीवों की सेवा में लगा देंगे। हम सबको सबका हक देंगे। हमें तुम पर पूरा भरोसा है, हम जानते हैं कि सब कुछ तुम्हारा ही परमात्मा का दिया हुआ है और जरूरत पड़ने पर आगे भी दिया जाएगा। इस सुंदर प्लेन, प्लेनेट पर हमें भेजने का आपको बहुत बहुत धन्यवाद परमात्मा। ये हमारी डप्पा प्रोग्राम की अफर्मेशन है। Thank you, thank you किस बात का? आप मुझे thank मुझे दीजिए। रात को पौने दो बजे, पौने तीन बजे, तीन बजे, सुबह तीन बजे मैं कुछ ऐसा कर रहा हूँ जो मैं समझता हूँ तुम्हें भी करना चाहिए। शैतान और फरिश्ते दोनों ही भगवान के बच्चे हैं, मान लिया, लेकिन उनका डिफरेंस इतना हो जाना सचमुच में आज मानवता के लिए खतरे की घंटी है। यदि ऐसा ही चल, चलता रहा तो मानव कभी था इस दुनिया में। यह एक खोज का विषय बन जाएगा उन लोगों के लिए जो थोड़े बहुत बचे रहेंगे। आप सड़कों पर नहीं आ सकते, काम नहीं कर सकते, सुबह भगवान का नाम नहीं ले सकते, तो अपन को कौन बचाएगा? उन शैतानिक शक्तियों को देखिए जिनके पास धन जिसका अंदाज नहीं लगाया जा सकता, जिनके पास सत्ता, जिनके पास घमंड, जिनके पास कुबुद्धि, जिनके पास क्रूरता। आपके छोटे छोटे से बच्चे नौनिहाल क्या करेंगे? मारे जाएँगे और मारे गए हैं अपने शौक के लिए, अपने अट्ठास के लिए लोग क्या कर सकते हैं? दुनिया में सब कुछ होता है और ये इस बात पर भी निर्भर है कि आप क्या कराते हो, आप क्या करते हो। होगा तो होगा ही, प्रकृति के कुछ नियम भी हैं, लेकिन ये संतुलन जंगल का संतुलन नहीं है कि सुअर किसी खास काम के लिए बना है, या भेड़िया है, ये भाई खरगोश है, ये चूहा है, या मानव मानव के बच्चों में इतना अंतर कर दिया, अब ये दुनिया हिलेगी, लोग मारे जाएँगे। इसलिए भगवान ने, भगवान के उस बंदे ने शायद हम अभी ये इसलिए कहा है कि अब यहाँ इस पृथ्वी पटल पर, पृथ्वी पटल कोई धूम पर कोई धूम धड़ाका होगा, ऐसा लगता है जैसे अब कोई राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय शैतान या तो अचानक मरेगा, मारा जाएगा, चारपाई पकड़ेगा, तड़पेगा, या उसके साथ और भयानक घटित होगा। क्योंकि यदि ऐसा नहीं होता है तो ये शैतानियत रुकेगी नहीं। इसलिए भाई हमारा भी अंदाजा है अपन लोगों का, मंगल जैसे लोगों का, कि भगवान ऐसा करेगा। और कुछ नहीं हो तो लोगों प्रार्थना पर तो बैठ जाइए। प्रार्थना में बड़ी शक्ति है, इसमें लगता कुछ नहीं। तेईस मिनट का वीडियो हो गया है। मैं चाहता हूँ हमारे डप्पा प्रोग्राम में बैठने वाले लोग भी इस वीडियो को भी पहले देख लें, और लोग तो चैनल पर इसको देखेंगे ही। आँखें खोलिए, खड़े हो जाइए। जब ये छतें टूट कर गिर पड़ेंगी तब कोई रास्ता नहीं बचेगा। और क्या-क्या इंतजाम तुम्हारे जीवन को बर्बाद करने के लिए लोगों ने कर रखे हैं, तुम शायद सोच नहीं सकते।
आप बचोगे, आप जीतोगे, क्योंकि आपका सिद्धांत है जियो और जीने दो, जियो और जीने दो भी नहीं, जियो और उनकी हेल्प करो कि वे भी जिए। शैतानत की हु गायब हो जाएगी। कुछ तो करो मेरे दोस्तों। मेरे पास क्या है देखो, मेरे कछुआ छाप अगरबत्ती जल रही है, ये मेरा चार्जर फिट है इसके लिए, ये मेरे दो छोटे छोटे से बोर्ड हैं जो दो सौ ढाई सौ रुपये के आए हैं। ये अफर्मेशन का एक लिस्ट है जो अभी दीपक जी ने जिसकी पीडीएफ भेजी थी, हमने यहाँ से निकाली। ये मेरे कुछ पेन हैं, ये मेरे पानी पीने को रखा है। और कुछ हो या मत हो, आपके पास जीवन ऐसा दिया है, अद्भुत दिया है। महात्मा ईसा मसीह का शब्द नहीं है कि I and my father are one, you and God are the same thing. जाग जाइए, नहीं जागोगे तो क्या होने वाला है? जग ज़ाहिर है, ढोल तंबूड़ी बजाई जाए जा रही है कि हम ऐसा कर देंगे। हाँ भाई, अभी तेल, तेल देखो, तेल की धार देखो। सबके भले भले के लिए इन्हीं शब्दों के साथ आपका दोस्त मंगल आज इतना ही। जय हिंद, जय भारत।